हेलो दोस्तों, नमस्कार। दोस्तों, मेरा नाम दुष्यंत सिंह है और मैं दिल्ली परिवहन निगम का कर्मचारी हूँ। दोस्तों, परिवहन के अंतर्गत चार चीज़ों का होना बहुत आवश्यक है, उसके बिना परिवहन व्यवस्था नहीं चल सकती। नंबर एक ड्राइवर, नंबर दो <clears throat> वाहन, नंबर तीन सड़क और नंबर चार कानून व्यवस्था। दोस्तों, हम नॉर्मली भाषा में बोल देते हैं कि भाई ड्राइवर, परंतु हमें यह नहीं मालूम है कि ड्राइवर की परिभाषा क्या है। दोस्तों, आज मैं आपको बताने जा रहा हूं कि ड्राइवर की परिभाषा क्या है, क्योंकि उसकी परिभाषा आपको कहीं नहीं मिलेगी जो मैं बताने जा रहा हूं। आप गूगल वगैरह पर सर्च करेंगे तो वहां केवल इतना आएगा, जो गाड़ी को चलाता है उसको ड्राइवर बोलते हैं, इससे ज़्यादा कुछ नहीं मिलेगा। परंतु दोस्तों, आज मैं आपको असली परिभाषा बताने जा रहा हूँ, ड्राइवर की असली परिभाषा क्या है। दोस्तों, वह व्यक्ति जो सरकार द्वारा दिए गए प्रमाण पत्रों के अनुसार तथा सरकार द्वारा निर्धारित नियमों के अनुसार किसी वाहन को ए स्थान से चलाते हुए बी स्थान तक लेकर जाता है, उसे चालक कहते हैं या ड्राइवर कहते हैं। दोस्तों, ड्राइवर इंग्लिश का शब्द है, इसमें ये छह शब्दों से मिलकर के बना है, D R I V E R. इसका मतलब क्या है? डी किस चीज के लिए स्टैंड करता है, आर किस चीज के लिए स्टैंड करता है, आई किस चीज के लिए जो है <clears throat> स्टैंड करता है, ठीक है, वी किस चीज के लिए स्टैंड करता है, ई किस चीज के लिए स्टैंड करता है और सेकंड are किस चीज के लिए स्टैंड करता है। दोस्तों, ड्राइवर में डी स्टैंड करता है डिसिप्लिन। एक चालक का डिसिप्लिन होना बहुत जरूरी है, उसको अनुशासन में रहना बहुत जरूरी होता है उसका। यदि वह अनुशासन का पालन नहीं करता, नियमों का पालन नहीं करता, दिए गए निर्देशों का पालन नहीं करता, तो वह चालक <clears throat> बड़ी दुर्घटना को आमंत्रित करता है। नंबर दो है आर, रेस्पेक्ट. दोस्तों, एक चालक को उसी प्रकार से अन्य सड़क उपयोगकर्ताओं को भी रेस्पेक्ट देना चाहिए जैसी रेस्पेक्ट की वो दूसरों से चाहता है। साथ ही सड़क संचालन में लगे हुए व्यक्तियों को भी उसको रेस्पेक्ट देना चाहिए, क्योंकि वह परिवहन व्यवस्था को चलाने के लिए, चालक को सुविधा देने के लिए वह ड्यूटी पर रहते हैं।
ठीक है। और <clears throat> जो सड़क पर सड़क संकेत लगे हैं उनको भी उसको सम्मान देना चाहिए, अन्यथा वह दुर्घटना को आमंत्रित करता है। नंबर तीन, इंटेलिजेंट। दोस्तों, एक ड्राइवर का इंटेलिजेंट होना बहुत आवश्यक है, बुद्धिमान होना आवश्यक है, क्योंकि वह समय पूर्वक सिचुएशन को देखते हुए सही निर्णय ले सके। यदि ऐसा नहीं करता है तो कहीं ना कहीं फंस करके खड़ा हो जाएगा। नंबर चार आता है विजन। उसकी दृष्टि अपने आसपास की गतिविधियों तथा आसपास के वाहनों पर होनी चाहिए ताकि वह समय रहते हुए अपना डिसीजन ले सके। इफिशियंसी। दोस्तों, जिस वाहन को वह चालक चला रहा है उसको उसके बारे में तकनीकी ज्ञान भी होना बहुत जरूरी है, क्योंकि कई बार वह अकेला होता है और उसके पास आसपास कुछ नहीं होता, तो वह अपने केवल तकनीकी ज्ञान के आधार पर ही उस गाड़ी को ठीक करके समय पर पहुंच सकता है। नंबर छह, रेस्पॉन्सिबिलिटी। एक चालक का रेस्पॉन्सिबल होना भी बहुत जरूरी है, क्योंकि वह न केवल दूसरे सड़क उपयोगकर्ताओं के लिए रेस्पॉन्सिबल है, जो उसके गाड़ी में सामान है या यात्री है उनको सही सलामत पहुंचाने की भी जिम्मेदारी उसकी होती है, उसी की रेस्पॉन्सिबिलिटी होती है। दोस्तों, अब बात आती है कि एक चालक का कार्य क्या होता है। दोस्तों, एक चालक का कार्य परिवहन नियमों का पालन करते हुए किसी वस्तु या यात्री को वाहन के माध्यम से परिचालन करते हुए एक स्थान से दूसरे स्थान तक सुरक्षित ले जाना होता है। यह उसका सबसे मेन मुख्य कार्य होता है। आशा है आपको ये वीडियो जरूर पसंद आई होगी। मैं चाहूंगा कि आप इस मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, क्योंकि यह केवल ड्राइवर के विषय में मैंने आज आपको परिभाषा बताई है, इसके बारे में मैं और भी चीज़ें बताऊंगा। एक कॉमर्शियल वाहन चालक के अंदर क्या योग्यताएं होनी चाहिए और उन योग्यताओं को कैसे वो प्राप्त कर सकता है, यह भी मैं आपको बताऊंगा। ठीक है दोस्तों, वह मैं अगली वीडियो में बताऊंगा। उसके लिए ज़रूरी है कि आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि वह वीडियो आपके पास शीघ्रता शीघ्र पहुंच सके। दोस्तों, ड्राइवर कोई ऐरा गैरा नत्थू खैरा चीज़ नहीं होती है, वो बहुत ही इंटेलिजेंट होता है। यदि वह इंटेलिजेंट ना हो तो अच्छे अच्छे बुद्धिमान लोग, अच्छे अच्छे व्यवसायी, अच्छे अच्छे करोड़पति ड्राइवर रखना छोड़ देंगे। उनको मालूम होता है कि ये ड्राइवर जो है इसके अंदर ये सब खूबियां हैं और ये हमें सुरक्षित हमारे गंतव्य स्थान तक लेकर के जाएगा, वह उस पर भरोसा करते हैं। तो कृपया करके अपने वाहन चालकों पर भरोसा करना सीखिए और मानिए कि वह बहुत ही बुद्धिमान लोग होते हैं। उनको एक सेकंड में कई डिसीजन लेने होते हैं। यदि वैसा नहीं कर सकते तो समझ लीजिए कि आप दुर्घटना के शिकार हो सकते हैं। अब आप सोचिएगा कि आप उसके हाथ में अपना जीवन दे देते हैं, परंतु आप साथ ही साथ ये सोचते हैं, आप उसको हीन दृष्टि से देखते हैं। कृपया करके मेरा आप सभी भाइयों से अनुरोध है, किसी भी चालक को, ठीक है ना, आप हीन दृष्टि से देखना छोड़ दीजिए। क्योंकि अगर आप अपनी पर्सनल गाड़ी चला रहे हैं तो उस टाइम आप मालिक नहीं है, उस टाइम हम कानून के अनुसार, कानून के द्वारा निर्धारित परिभाषा के अनुसार आप एक ड्राइवर हैं। यदि आप दूसरे ड्राइवर को हीन बुद्धिहीन समझ रहे हैं तो उस श्रेणी में फिर आप भी आ जाते हैं। और जो बड़ी गाड़ी चला रहा है उसको आप बेवकूफ़ मत समझिएगा, वो आपसे ज़्यादा इंटेलिजेंट है, उसको आपसे ज़्यादा एक्सपीरियंस है गाड़ी चलाने का। आशा है आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। धन्यवाद, नमस्कार।